प्रदेश में लगातार घटनाय हो रही है और ये घटनाय जो हो रही है वो सरकार की नाकामी की बज़े से हो रही है सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए इंकाउंटर कर रही है इंकाउंटर नई परिवाशा में हाफ इंकाउंटर और भी कई परिवाशा हैं जो सरकार ने बनाई हैं अगर इंकाउंटर से ही लौइन आउर्डर बहतर हो रहा होता तो अभी उत्तपदेश कई आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता जीरो टॉल्रेंस का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सोचना चाहिए यह एड्मिस्टेटिव फेलियर था सरकार का फेलियर था कि जब वहाँ पर तै था पुलिस की जानकारी में था तो आखिकार आपने शांती पूर ढंक से क्यों नहीं प्रोसेशन को ले जाने दिया या उस कारकम को संपन क्यों नहीं करा पाई जो लोगे एक शांती पूर तरीके से एक कस्वे गाउं का या आसपास के लोगों का कारकम शांती पूर्ण से संपने नहीं करा पारेंगे उनसे लॉडर की क्या उम्मीद करेंगे आप और फिर ये इनकाउंटर, हाफ इनकाउंटर ये डराने के लिए हैं आप मुझसे ना नाम बताते ना कुछ बताते तब भी मैं कह सकता था कि इनकाउंटर किसका किया है इनकाउंटर करना और नफरत को बढ़ाबा देना ये सरकार को नया तरीका मिल गया है काम करने के अपनी सम नकामी छिपा रहे हैं याद कीजिए उससे पहले दुनिया में कहीं ऐसा होता हो कि जब पहले इनकाउंटर पर सवाल उठाओ मंगेश पर तो सरकार कहती है क्योंकि हमें बैलेंस करना है तो उसमें च्छत्रियों को भी मार दिया तो यह कहां का लॉइन ओर्डर है कहां कि यह विवस्था है जहां पर आप बैलेंस करने के लिए किसी की जान ले रहे हैं और सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए खासकर इस तरह के इंकाउंटर कर रही है जो घटना हुई दुखद हुई जो घटना हुई दुखद थी और ऐसी घटना समाज में न हो जो वहां पर फेलियर था हमारे साथी ये पूछ रहें कि आप क्या करते या क्या परिवार से मिलेंगे जो दुखी परिवार होगा उसको नियाए दिलाने के लिए हम लोग काम करेंगे लेकि सवाल ये वही खड़ा हुई आता है कि सरकार की नजर में भेदवाब नहीं होना चीए सरकार जो अंग्रेजों ने कभी नारा दिया था डिवाइडेंड रूल सरकार उसी पे काम कर रही है डिवाइडेंड रूल ये आम लोग जानते हैं, आम लोग ये बात जानते हैं और आप तो पत्गार लोग हैं वुद्जी भी हैं और पड़ोसी जिले का मामला है आप मुझे से बहतर जानते होंगे कि ये घटना हुई नहीं है, घटना कराई गई है और कराई गई के लिए दोशी कौन होगा, अगर जान गई है किसी की भी, हम दुख में शामिल हो सकते हैं, मुख्वंधी जी मिल सकते हैं, लेकिन कराई किसने हैं, इस पे आप लोग बहतर जानते होंगे, यहां एक कोई पतकार ऐसा नहीं है जो न जानता हो, कि यह घड़ना रोखी जा सकती थी, किसी की जान नहीं जाती, अगर जान गई है, हम दुख बाटने से ज़्यादा, जो आज सरकार भी दुख माट रही है, सरकार को इस बात पर दुख करना चीए था, गड़ना क्यों हो गई होनी नहीं चीए थी, जऑ सर्फरास की बहना कहना यह है, कि कल पुलीस ने गिरिप्तार किया था, और आज इंकाउंटर दिखाया, कल गिरिप्तार किया था, यह उत्तर पर देश की पुलीस को बिएर करने के लिए डाइल हंडर से ले करके और सुबदाएं दी, कई कारे ले इंक पुलिस के पास खिलाब करवे होगी जेल भी जाएंगे और आपको तो वो दिन भी याद होगा जिस समय अखवार में निकला दाए इसी प्रदेश के इसी सरकार के सबसे पहले डीजी पी उन्होंने कहा कि ये पुलिस जो आज इंकाउंटर कर रही है कल इनके साथ कोई खड़ा नहीं कर रहे हैं एक दिन ऐसा आएगा जब इनके साथ कोई खड़ा नहीं होगा और मुझे सुनने में यहां तक आया है आप बहतर बताना इस बात को कि जिस वेक्ति ने पहला वीडियो वाइरल किया उस प्रसेशन का उस पतकार के हाथ या पैर में बहुत चोटे आई हैं उसमें किया च्छिपा रहे हैं कुस तो च्छिपा रहे हैं न drawn जी से जो मिलाया हो उसे क्या मॉआबजा क्या नौकरी की बात करें हम अज़ा बताईए मुखंदी जी के साथ जो दो घंटे गुजरा वक्त गुजा रहा हो उन्हें तो सरकारी नौकरी देनी चीए और फिर जो फेक इंकाउंटर में निकलेंगे उनको क्या नौकरी देंगे क्या यह जो समाजवादियों ने काम किये उससे बहतर काम करके जनता को सुविदा देने का काम करेंगे यह आप मुझसे बहतर जो पुलिस के अधिकारी खड़े हैं उनसे चुपचा पूछे ना और आप नाम डिसक्लोज मत करना और यह पूछना कि किस सरकार में पुलिस के लिए काम अच्छे हुए तो योगी जी से क्यों नहीं पूछने जा रहे हो शरब कैसे जा रहे है बिहार में अगर बिहार में शराब जा रही हो हमारा पत्तकार साथी कह रहा है यूपी से जा रही है तो अब अब तो बीजेपी के समर्थन की सरकारे दोनों तरफ हैं बिहार में बीजेपी के समर्थन की सरकार है और यहां पर बीजेपी के सरकार है तो बॉंडिंग अच्छी चल लिए ह कि इसी विज़े शराप पहुंच रही हुआ पर अगर आपको और कोई सुजाफ देना हो तो बता दो वो जीतेंगी अच्छे बोटोस जीतेंगी उन्हें भी जूटा फसा है इसलिए कि वो मुस्लिम बिधायक है